नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं ग्रेन्यूल्स इंडिया स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, करीबन एक परसेंट के करीब गिरावट हमें देखने को मिली है। तीन सौ पंद्रह रुपये पिचहत्तर पैसे पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। थ्री आवर चार्ट को अगर हम देखते हैं, यहाँ पर एक हाई बनाया था three thirty five rupees forty seven पैसे का और लगातार एक डाउनफॉल स्टॉक में जारी है। देखिए, अगर यही गिरावट जारी रहती है, आप चाहें तो नीचे की तरफ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का एक सपोर्ट ज़रूर लगाकर चल सकते हैं। अगर देखिए गिरावट जारी रही और हमारे सपोर्ट को भी स्टॉक ब्रेक कर गया, टू नाइन्टी फाइव, टू नाइन्टी तक के लेवल्स दिखा सकता है। लेकिन अगर वापस तेज़ी आती है और फिर से एक बाउंस बैक स्टॉक बनाता है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो होने वाले हैं थ्री ट्वेंटी, थ्री थर्टी, यहाँ तक कि थ्री थर्टी फाइव तक के लेवल्स भी अचीव करता हुआ स्टॉक नज़र आ सकता है। लेकिन अगर आप इन लेवल्स पर एक स्विंग ट्रेड लेना चाहते हैं या फिर बाइंग का मौका ढूंढ रहे हैं तो थ्री फोर्टी थ्री रुपीज़ और फोर्टी टू पैसे के इस रेजिस्टेंस लेवल को पहले ब्रेक होने दें। जी हाँ दोस्तों, ये एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। जब तक स्टॉक इसको ब्रेक नहीं करता कोई भी फ्रेश बाइंग हमें नहीं करनी है। यानी कि यहाँ पर वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनानी है अगर आप बाइंग करके चलना चाहते हैं। लेकिन आपके पोर्टफोलियो में अगर पहले से ही स्टॉक होल्ड है, कंटिन्यू होल्ड करके चल सकते हैं। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है ग्रेन्यूल्स स्टॉक में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।